झारखंड की राजधानी रांची में गाड़ी चेकिंग के दौरान एक वैन ड्राइवर ने एक महिला दरोगा संध्या टोपनो की गाड़ी से मारकर हत्या कर दी। टक्कर इतनी जोरदार थी कि दरोगा की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। आज तक की रिपोर्ट के मुताबिक ये मामला रांची जिले के तुपुदाना का है। बुधवार की सुबह तीन बजे के आसपास संध्या गाड़ियों की चेकिंग कर रही थी। इसी बीच उन्होंने एक पिकअप को रोकने की कोशिश की, लेकिन वो गाड़ी नहीं रुकी। वैन ड्राइवर ने दरोगा को बहुत जोर से टक्कर मारी और उन्हें कुचलते हुए आगे निकल गया। रांची के सीनियर पुलिस अधीक्षक कौशल किशोर ने न्यूज़ एजेंसी ए एन आई को बताया, उन्हें यानी कि दरोगा को सूचना मिली थी कि एक गाड़ी में मवेशियों को ले जाया जा रहा है। जब उन्होंने रोकने की कोशिश की तो ड्राइवर ने टक्कर मार दी। उन्हें अस्पताल ले जाया गया, जहां उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। पुलिस अधिकारी ने आगे कहा, आरोपी को गिरफ्तार किया जा चुका है और गाड़ी को जब्त किया गया है। बता दें कि संध्या टोपनो साल दो हज़ार अठारह बैच की पुलिस अधिकारी थीं। रांची से ये खबर ऐसे समय पर आई है जब एक दिन पहले ही हरियाणा के नूंह जिले के तावडू में डी एस पी सुरेंद्र सिंह बिश्नोई की खनन माफिया ने डंपर से कुचलकर हत्या कर दी। पुलिस ने डंपर के ड्राइवर को कुछ देर बाद गिरफ्तार कर लिया था। सुरेंद्र सिंह बिश्नोई को ये जानकारी मिली थी कि अरावली की पहाड़ियों में गैरकानूनी तरीके से पत्थर तोड़े जा रहे हैं। जब वे उस स्थान पर पहुंचे और पत्थर से लदी गाड़ी को रोकने की कोशिश की तो उसने उन्हें कुचल दिया। पुलिस ने एनकाउंटर कर डंपर चालक को पकड़ा था। उसके पैर में गोली लगी है। अन्य आरोपियों को भी गिरफ्तार करने के लिए पुलिस जांच कर रही है। उधर राज्य सरकार ने डी एस पी सुरेंद्र के परिवार को एक करोड़ रुपए की मदद का ऐलान किया है। बताया जाता है कि डी एस पी सुरेंद्र बिश्नोई महज तीन महीने में नौकरी से रिटायर होने वाले थे। शुक्रिया।